नमस्कार दोस्तों ग्यान की बाते में आपको श्वागत है आज जुन उसके आज मैं आपको बताने वाला हूँ वह यह है कि अपने घर से छिपकली को कैसे भागाएं वैसे तो चिपकली हमारे घर में होते हैं तो उसके फैदे भी हैं जैसे कि वह घर में जो छोटे-छोटे कीरे होते हैं पतंगे होते हैं बड़साती कीरे होते हैं उसको खा जाती है तो कीरों को खाने कीरे मोकरों को भागाने आपके मदद करती है पर फिर भी कई लोग चिपक मैं यह नहीं क्या हूँग कि अप छिफकली को मारें आँ उसको नुक्षाद करें मैं शुरू से ही जनवरों के प्रति दय कबाब रखता हूँ इसलिए मैं आपको छिफकली बागाने के वारे में जो उपाय बताने जा रहा हूँ वो छिपकली को बीना मारे उसे आप अपके घर से भागने में मदद करेगी सबसे पहले दोस्तों मैं आप आपको यह बताना चाहूँगा कि छिपकली हमारे घर में कैसे आ जाती है या क्यों आ जाती है या चिपकली हमारे घर की दिवार उपर क्यों आ जाती है तो इसके कुछ बहुत सारे कारण है एक दू मैं आप से बताना चाहूंगो सबसे पहला तो यह है कि आपके घरों में छोटे छोटे की पतंग कीरे और मकोरे चिपकली को अपनी तरफ आकरसित करते हैं तो यदि अपके घर में कीरे मकोरे हैं या दिवालों पर बल्व की रोसने में कीरे मकोरे आते हैं तो चिपकली वहां पर आए जाएगी क्योंकि कीरे मकोरे उसके भोजन है दूसरा घर में सब्सफ़ाई नहीं नहीं का आओ रही कारण भी फितरशक़ी द्लक़ेक कारण मिलता है क्योंकि जहां सब्सफ़ाई नहीं नहीं ओगी, हाँ किर्य मक्रह्च द्वाएं गी कोशिस करे कि घर के कौने जैसे अलमीरा के पीछे, केशी के पीछे, गुलर के पीछे, तरवाजे के पीछे ये अन्य जगों पर जहां अंधेरा रहता हो, साब सफाई करते रहें चलिए दोस्तो, आप चिपकली से छुटकारा पाने का इलाज क्या है, पाएं क्या है, तरीका क्या है, ये मैं आपको बताता हूँ सबसे पहला है मूर के पंख, मूर के पंख आपने बजारों बिक्ते हूए देखाई होगा तो जो मोर के बंक बिटते हैं उसे आप खरीद कर घर पे ला सकते हैं यह एक सबसे अच्छा तरीका है जिपकली को घर से भगाने का पांस से छे मोर के बंक को ले कर दिवाल पर जिपका दे और जिपकली कुछी दिनों में गयब हो जाईगी छिपकली में सहज प्रविद्धी होती है कि कैसे अपने दूसमनों शिकारीوं से बचना है मोर छिपकली को खाते है तो सुभाविक है इसलिए छिपकली मोर के बंक को देखकर ही भाग जाएगी अगर आपको मौर की पंक नहीं मिल रहे हैं तो कोई और पंची का पंक को इस्तमाल कर सकते हैं हमारा मेन उद्दे से छिपकली को भागाना हाला कि मौर के पंक मिले तो ज्यादा बेहतर हो दूसरा प्याज प्याज भी एक अचुक दवा है प्याज भी एक बहुत अच्छी दवा की तरह खाम करता है छिपकली को भागाने में आप बस प्याज को लेकर घर के दर्वाजे या फिर जहां छिपकली अक्सर दिखाई देती हो वहाँ पर टांग दे प्याज की तीखे माग से छिपकली खुद वखुद घर छोड़ कर चली जाएगी आपको कुछ करने ही जरूरती नहीं है तीसरा जो उपाय है वो है फिनाईल की गोली यह अक्सर हम सभी अपने कपरों के बीच में रखते हैं ताकि कीरे नहीं लगे आप इस फिनाईल की गोली को दरवाजे, पलंक, अलमीरा और जहाँ जहाँ छिपकली अक्सर दिखाई देती हो वहाँ पर दो से तीन गोली छोड़ दे वे इसके माँ को सहन नहीं कर पाएगी और भाग जाएगी चौधा जो उपाय है दोस्तों वो है लाशून पहले हम लाशून अच्छा लगता हूँ, परन्तों चिपकली को इसके गंद अच्छे नहीं लगती है चिपकली लाशून के गंद सूंखर बहुत दुर भागती है एक लाशून को ले दोस्तों करना यह है कि एक लासून को लेकर उसे पांच से छे भाग में बाट लिए और जहां आपको छिवकली अक्सर दिखाई देती हो वहां पर इह सिफ टांग दे कोज दिनों में आप देखेंगे दोस्तों कि छिवकली अपने आप भाग गई आपको छिपकली दुबारा फिर दिखाई नहीं देगी उस हस्तान पे पाजबा जो टिप्स है वो एक मिर्च अस्प्रे है एक मिर्च कि गोल आपको बनाने होगे आपको लाल मिर्च की कुछ मिर्च खरीदने होगे जैसे कि आप जानते ही हैं लाल मिर्च के गंद बहुत दिखी होती है और छिपकली को लाल मिर्च के दिखी गंद पसंद नहीं आती है छिपकली लाल मिर्च के गंद को जान नहीं कर पाती है आप मिर्ची लाल मिर्ची के अस्प्रेग हो जहां जिस अस्थान या जगव कर चिपकली दिखती हो वहाँ पर इसे अस्प्रेग कर दें दो से चार दिनों में वे रफु चक्कर हो जाएंगे पर इसके लिए आपको डेली इस्प्रे करना होगा जहां पर जिक के लिए आती है अब जिक मिर्च इस्प्रे बनाने का बिधी भी मैं आपको बता ही देता हूँ मिर्च Сप्री बनाना कोई बहुत ही मुश्किल काम नहीं है मिर्च स्प्री के लिए एक बोटल में आधे गिलास पानी भड़े लाल मिर्च पॉड़र ले ले अच्छे तरी से मिला ले और आपका मिर्च स्प्री तयार है जहां छपली जी सिस जादी उसको मापे पर पूपे करें अप कुस दिनों में देखेंगे कि उस अस्तान पे चिपकली आना पंद करती तो दोस्तों आज मैंने आपको बताया चिपकली को घर से कैसे बगाएं आसान तरीके में फिdd दे फिख करें ध या घठ रेलू समध करें और अच्छे ची बातों के लिए और आप हमें एवी सलिशन दे सकते हैं कि हम आपको किस टॉपिक के बारे में बताएं आप किस चीज के बारे में जानना चाहते हैं अब प्लीज कमेंट में लिखे हम आपको बताएंगे धन्यवाद दोस्तों